नमस्कार बहुत स्वागत है आपका जीवन में हर कोई चाहता है सुख हो सांती हो सम्रिद्धी हो और किसी तरह की कभी कमी महसूस ही ना हो लेकिन अगर कुछ खास नियम अपनाते हैं साबन के महिने में तब और एक ऐसा बात जो भूल कर भी आपको किसी को नहीं कहना चाहिए क्योंकि इससे भी लक्ष्मी रूर जाती है तो चलिए आज हम आपके साथ बहुत सारी बाते साचा करेंगे तो वीडियो के अंतक बने रहें घर में धन, सुख, सांती, अनधन लक्ष्मी के लिए बहुत ही महतपुर्ण नियम बताए गये हैं हमारे वास्तु सास्त्र में भी और हमारे जोतिस में भी तो ऐसे में सबसे पहले तो हम भगवान स्री हरी की उपासना तो हर घर में होती है लेकिन मा लक्ष्मी को मनाने के लिए हर कोई परिसान रहता है कैसे मा लक्षमी को मना लें, कैसे भगवान स्री गनेश को मना लें, कि जीवन में सुक सांती सम्रीदी बढ़ती ही चली जाए, कभी भी किसी चीज़ की कमी ही ना हो, कभी हम वास्तु को ठीक करते हैं, कभी बेपसाई में लॉस हो गया, तो उसके लिए सर पे हाथ रख कर लिए बहुत सिंपल तरीके से आज एक उपाय आप करें, घर में कुछ ऐसे नियम होते हैं, जिसको अगर आप फॉलो करते हैं, तो जीवन में कभी अंधन की कमी नहीं होती, पहली बात, वैसे महिला और पूरुस दोनों ही उपाय कर सकते हैं, तो चलिए साजा करते हैं आप सुबह सुबह वैसे तो अभी सबका लाइफ स्टाइल हो गया है, रात में देर रात बार एक दो बज़े तक रात जगे वे हैं, और सुबह में आट नौ बज़े तक सोए वे, ये चीजे छोड़ दें, सुबह सुबह उठिए, रात में जल्दी सोईए, इससे आपका गुर और सुक्र चंद्रमा समझबूत होगा, क्योंकि यहाँ पर चंद्रमा कमजोर हो जाता है, जब आप देर रात जाकते हैं, फिर मन की परिसानी ज्यादा परिसान करती है, और जब मन परिसान रहेगा, तो ना धन कमाने में मजा आएगा, और ना ही धन बचाने में मजा तो लापरवाही से पहली बात है जो आपको बचना है द्वार पे जब भी कोई आए चाहे वो चिडियां ही क्यों नहों कुछ नहीं कुछ उसे खाने के लिए जरूर दे आपके पास जो भी है एक छोटा सा रोटी का टुकरा भी दे सकते हैं अगर कोई मांगने के लिए आयात नहीं करता अगर अपने हातों से लक्षमी को दे देंगे तो फिर मुस्किल में आ जाएंगे इसलिए जहां तक संभव हो आप खाने पीने की वस्तू दें यह ज्यादा अच्छा है आप महिला हैं अपने किचन में ज्यादा तर समय आप गुजारती हैं रात में किचन में ज आफ करती हैं तब दूद का चीटा एक दोबुन डालकर बंद कर से ओफ करें या फिर जब आप रोटियां बनाती है ना तो आटा गुति समय ही उसमें थोरा सा दूद डालें ऐसा करने से आटा जो आप दूद से गुथेंगे ना फिर उसकी जो रोटियां बनाकर फुलके जिसे कहते हैं आप अवन पेचुले पर जब उसे फुलाइंगी सेकेंगी तब जो उसकी गंध उठेगी वो आपके जीवन के सकारतमक्ता को बढ़ाता है और वास्तु दोस्कों भी दूर करता है मा लक्ष्मी परसंद होती है इसके साथ ही कभी भी पूरा घर अंधेरा करक सकते हैं आपके घर में पूजा पाठ तो होता ही होगा चाहे आप किसी भी धर्म के हो आप प्राठना तो करते होंगे क्योंकि मंत्र की सकती सबसे बढ़ी सकती है अगर आपके जैसे जीवन में कभी कभी क्या होता है न देव गुरू रूट गया तो ना संतान का सुख मिले ना धन का सुख मिलेगा ना ही मान समान बढ़ेगा तब रोज एक नियम बना लें एक लोटा जल में चुटकी हल्दी डालकर भगवान सुरी को और पीत करें और हल्दी का तिलक अपने कंट पर माथे पर या फिर कलाई पर कहीं भी एक जिगह लगाई है और नियमित रूप की या लाल धागे की बाती बनाईए और तुलसी की परिक्रमा करते वे ओम नमो भगवते वासु देवाय मंदर का जब करें बहुत सिंपल उपाय है लिकिन जीवन में बड़े काम करते हैं एक बात हमेशा ही याद रखिए आप महिला हैं तो भी आप महिलाओं की सम्मान करे आप पुरू से तो आपको ज्यादा करना होगा नहीं तो आपका सुक्र ही गड़बड हो जाएगा महिलाओं का सम्मान जरूर कीजिए आपका बुद्ध भी बहतर होगा आपके बुद्धी बहतर होगी लच्छमी खुस रहती हैं बहुत सारे ऐसे लोग हमें मैसेज करते है बहुत तकलीफ है पती से साथ नहीं बनती परिसानी बहुत है गाली गलोज मार पीट करते हैं अच्छी बात नहीं है अगर आप ऐसा करेंगे तो आप खुद भी टेंसन में रहेंगे और आपके घर में बरकत भी नहीं होगी घर में खुसियां लाइए क्योंकि जब आप थ इस्ते नाते छूट जाएंगे सब अपने अपने दुनिया में होंगे तब यहीं पत्नी आपके साथ होगी इस बात को हमेशा धियान रखें दूसरी बात नियमित रूप से प्रार्थना करें आप जो भी धम के मानने वाले हैं हर गुरुवार के दिन अपने पास के किसी भ पूद, दही, नमक, सहद, लहसन, प्याज, या फिर पैसे जिसे लिक्विड बनी कहते हैं मत दीजे लक्षमी खड़े ख़र आपके घर से चली जाएगी और ऐसा माननेता है रात में देने से परिसानिया बढ़ती है घर में बाद विवाद बढ़ते हैं और जीवन में सुक सुक सान्ती के लिए गुरहों को बहतर करना होता है तो यह चोटे उपाय तो हैं पर हैं बड़े काम के अगर आपको लगे घर में बहुत वास्तु दोस्त बढ़ गया है तो आप अपने कीचन में एक काच की कटोरी में फिटकरी का एक टुकरा रख दे और उसे यूहीं रह इननियम बना ले एक कांच के गलास में पानी ले ले पानी आपको तीन भाग रखना है अब उसमें यह चमश चमश नमख डालन Samuel और इस नमक को हर मेहने गता को पानी बनाई इस भीच अगर नमक पानी सूख रहा है तो इसमें पानी डाल दे, कहने के ताथ पड़िये जो पानी है, घर की नका तमक उर्जाओं को सोख लेता है, नियमित रूप से हरमंगल सनिवार के दिन, आप सरसों के तेल के दिया में, चुकि आपके घर में देखिए दिया बाती होता होगा, उस अ पतिवार के दिन आप घी का दियावाती कीजिएगा सामके समय अन्य दिनों में सरसों के तेल में एक लॉंग या पिर एक काली मिर्च डाल कर ही दियावाती दिखाईए या रखिए लॉंग या काली मिर्च इससे आपके ऊपर अगर किसी ने कुछ किया होगा तो वापस उसके पास चला जाएगा नियमित रूप से कुछ नो कुछ दान करते रहें खाने पीने की वस्तू किसी को वस्त्र की आप सकता है आपके पुराने कपड़ें उसे धोलें अच्छे से फ्रिस्क से धोलें बिना धुलेवे कपड़े किसी को मत दीजेगा वरना आपका भाग ये चल लगाएंगे आपका स्वास्त अच्छा रहेगा तो इस तरह से रभी बार के दिन लगाएंगे आपका मान सम्मान यस बढ़ेगा जिस भी दिन आपको इच्छा हो आप लगाईए और नियमित रूप से 8 दिन या 15 दिन में चेंज करते रहें घर के मुखे दरवाजे पर और चावल के पेश्च से भी बना सकते हैं और इसे जब भी कोई बड़ा अफसर हो अच्छे दिन हो उसको रिपीट कीजिए फिर से उस महां पर बनाईए स्वास्तिक के दोनों स्तरफ दो खड़ी रेखाएं जरूर डालिएगा क्योंकि ये खड़ी रेखाएं आपके घर क लखिकी लख्षमी को बानता है लख्षमी बंदी रहेगी तो आपके घर में रहेगी स्वास्तिक को खुला कभी मंठ चुडिये चाहिए आप कहीं भी बनाते हैं और भू कर भी घर जाडू को खूले जगह में रात के समय मत छोड़ीएगा आंगन में छज्जे पर छट पर बिल्कुल भी नहीं दिन में भी आप ऐसे जगह रखे मौन लेते हैं आपने धोया है जड़ुको घिला है अपने सुखने को दिया लेकिन ऐसे जगह रखे कि हमेशा ही बैक्ति का किसी भी आते जाते लोगों का नजर उस पर ना पड़े। जब भी आपके घर में नई जाड़ो आती है तो उसमें मौली धागा जरूर बांधिये। ऐसा करने से आपके लक्षमी को आपने बांध दिया ऐसा माना जाता है किसी के साथ जारू सेयर नहीं करना चाहिए घर आई लक्षमी चली जाती है छोटे छोटे उपाए आपकी जीवन को बदल सकता है और एक बड़ फिर से रिपीट कर रहे हैं महलाओं का सम्मान करें घर मे अनधन लक्षमी की कभी कभी नहीं होगी हर हर महादेव